16वीं राजस्थान विधानसभा के दूसरे सत्र में मंगलवार के दिन स्थगन प्रस्ताव आदि पर चर्चा की गई। इस दौरान शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने बाड़मेर रिफाइनरी की व्यवस्था को लेकर सरकार का ध्यान आकर्षित करवाया। विधायक भाटी ने कहा कि रिफाइनरी होना क्षेत्र के लिए गौरव की बात है, लेकिन इसमें आए दिन हादसे हो रहे हैं। रिफाइनरी में अधिकतर मजदूर बाहरी राज्यों में काम करने के लिए आते हैं, लेकिन उनकी सुरक्षा को लेकर कोई भी किसी भी तरह की व्यवस्था ना होना कार्यशैली पर बड़ा सवाल खड़ा करती है। उन्होंने कहा कि आए दिन हादसे होते रहते हैं, बाहर या अन्य राज्यों के मजदूर होने के चलते उनको काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उन्होंने कहा कि अन्य राज्य के लोग भी हमारे ही देश के निवासी हैं, इसलिए उनकी सुरक्षा भी मुहैया करवानी चाहिए।
महोदय, मैं निवेदन करना चाहूंगा आपके माध्यम से प्रदेश की सरकार से कि बाड़मेर जैसलमेर में कई सारी मल्टीनेशनल कंपनीज है, उसके अंदर कई सारे मजदूर वहां काम करते हैं। कल की अगर घटना की एक बात करूं तो रिफाइनरी के अंदर एक मजदूर की मौत होती है। मौत का मुख्य कारण किसी भी तरीके की कोई सुरक्षा व्यवस्था उन्हें उपलब्ध नहीं करवाई गई थी, जिसके कारण ये घटना घटित हुई। मैं बताना चाहूंगा कि आए दिन ऐसी दुर्घटनाएं हो रही है, मजदूरों की मौत हो रही है। ज्यादातर जो मजदूर है वो यूपी और बिहार के हैं, उन बेचारों की कोई बात करने तक नहीं आता और न कोई उनके दुख को, उनके दर्द को आगे तक रख पाता है। मेरा निवेदन है आपके माध्यम से कि ये तमाम जो मजदूर है इनको प्रॉपर तरीके से इनकी सिक्योरिटी के लिए, इनकी सेफ्टी के लिए सभी तरीके के उपक्रम अवेलेबल कराने चाहिए। साथ ही साथ एक मजदूर की पीड़ा को हमें समझने की जरूरत है। वो भी किसी का पिता है, किसी का पति है, किसी का बेटा है, किसी का भाई है। वो बड़ी मुश्किल से अपना जीवन यापन कर रहा है। आज के समय में उनकी कोई बात नहीं कर रहा है। मुझे लगता है कि विशेष रूप से आपको इस, इस तरफ देखना होगा। साथ ही साथ मैं निवेदन करना चाहूंगा कि विंड, सोलर, माइनिंग और कई सारी तमाम जो कंपनीज काम कर रही है उनके अंदर कई सारे जो मजदूर काम कर रहे हैं, उनकी जब मृत्यु होती है, कोई दुर्घटना होती है, तो उन्हें किसी भी तरीके का कोई पीएफ, कोई गारंटी, कोई भी तरीके का बीमा परिलाभ नहीं मिलता है। मेरा निवेदन है कि इस हेतु भी तमाम कंपनीज को आप पाबंद करें। साथ ही साथ वो जो श्रमिक है उनको जागरूक करने का भी हम सबको काम करना चाहिए ताकि उनको बीमा का और तमाम चीजों का फायदा मिल सके। तो मेरा निवेदन है कि ये जो सेफ्टी से रिलेटेड जो भी समस्या आ रही है, वो मजदूर है, उनके पास में उनकी आवाज को मजबूत हम सबको मिलकर करना होगा। मेरा निवेदन कि इस मामले में आप देखें और तमाम राजस्थान में जो भी उद्योग है उनके अंदर काम करने वाले मजदूरों की जो सुरक्षा है उसको लेके हमें गंभीर होना होगा, संवेदनशीलता दिखाते हुए इस पे काम करने की जरूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद।